नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश कुमार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Adpro Tech में। दोस्तों, जैसा कि जानते हैं कि अभी बजट आने वाला है और बजट का इम्पैक्ट शेयर मार्केट पर तो होता ही है। अगर लोगों का एक्सपेक्टेशन मीट करेगा तो मार्केट ऊपर जाएगा, नहीं तो मार्केट नीचे भी जा सकता है। ऐसे समय में मैं आपके लिए पांच stocks का एनालिसिस लेके आया हूँ। ये ऐसे पांच सॉलिड कंपनियों का stocks है जिसको कि इस बजट से फ़ायदा होगा। ये फ़ायदा कैसे होगा ये जानने के लिए आप पूरा वीडियो देखिएगा जरूर। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटा सा अपडेट देना चाहता हूँ, ज़्यादा समय नहीं लूँगा, थर्टी फोर्टी सेकंड में एक अपडेट दूंगा कि आजकल बहुत सारे लोग क्रिप्टो करेंसी के बारे में पूछते हैं। आजकल क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग बहुत ही फेमस हो रहा है और अब तो बैंक भी अलाउ कर रही है। तो कई लोग पूछ रहे हैं कि इसका ट्रेडिंग कहाँ से होता है। तो रिसेंटली मुझे एक प्लेटफॉर्म मिला है जिसका नाम है डेल्टा एक्सचेंज। आप यहाँ से ट्रेडिंग कर सकते हैं और इसमें आपको फ्री में अकाउंट खुलता है। और इस प्लेटफॉर्म का एडवांटेज ये है कि आपको आपका जितने भी बैलेंस है उसका हंड्रेड टाइम्स आपको लिवरेज मिलता है। और इसका अकाउंट खोलना भी बहुत ईजी है, आप फ्री में इसका अकाउंट खोल सकते हैं। और अकाउंट खोलने का जैसे ही अपना क्रिप्टो करेंसी बीटीसी हो या यूएसडीटी हो, आप इसमें डिपॉजिट करते हैं, आपको एक हंड्रेड डॉलर का एक बोनस आपको मिलेगा, यानी सेवन थाउजेंड रुपीज़। और एक बात और, आप कई लोग जो हाल में इसमें प्रॉफिट कमा चुके हैं उसका आप टेस्टमोनियल देख लीजिए, ये सब उनका टेस्टमोनियल है। अगर आपको इसका अकाउंट खोलना है या आपको कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट लेना है तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया है, आप उस डिस्क्रिप्शन के दिए लिंक को आप यूज कीजिए तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट भी मिलेगा। एक बात और ये कि ये बहुत ही सिक्योर साइट है। तो ये तो पक्का है कि इस बजट के दिन मार्केट तो वोलेटाइल होगा और बजट में अगर लोगों का एक्सपेक्टेशन मीट करता है तो मार्केट ऊपर जाएगा, अगर एक्सपेक्टेशन मीट नहीं करता तो मार्केट बहुत ही नीचे जा सकता है, इसका इंडेक्स नीचे जा सकता है। ऐसे समय में क्या करना चाहिए, आपको अपने पोर्टफोलियो का 50% प्रॉफिट बुक करके आपको थोड़ा कैश बचा कर रखना चाहिए कि अगर मार्केट नीचे जाता है तो उसमें आपका काम आएगा। और ऐसे समय में जनरली ट्रेड नहीं करना चाहिए। अगर, अगर आपको फिर भी ट्रेड करना है तो आप सभी stocks में स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के ही ट्रेड करें। तो चलिए मैं आपको आज बताने वाला हूँ पांच ऐसे स्टॉक जिसको इस बजट से फ़ायदा होगा। ये जो पांच कंपनियां हैं, पांच stocks है, इसको मैंने अलग अलग एनालिस्ट के जो रिसर्च रिपोर्ट है उससे मैंने निकाल के लाया हूँ। तो देखते हैं कि पांच stocks कौन सा है, कौन कौन सा सेक्टर्स है जिसमें बजट को फ़ायदा होगा और उस सेक्टर्स के कौन कौन से stocks हैं जिससे आपको फ़ायदा होता है। तो आज मैं पांच कंपनियों के stocks आपको बताने जा रहा हूं। तो चलिए अब देखते हैं कि कौन सा शेयर मैंने सेलेक्ट किया, कौन सा सेक्टर जो है बजट में फोकस में रहेगा। तो सबसे पहले तो इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस रहेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पर ज़्यादा फोकस हो सकता है क्योंकि एक बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इसमें है और इस पर स्पेंडिंग गवर्नमेंट इंक्रीज कर सकती है।
दूसरा सेक्टर है हेल्थ केयर। कोरोना के कारण अब हेल्थ केयर सेक्टर पे भी ज़्यादा स्पेंडिंग हो सकती है और हो सकता है कि जो हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम है उस पर कुछ टैक्स बेनिफिट दिया जा सके, जिससे ज़्यादा लोग इंश्योरेंस का हेल्थ इंश्योरेंस ले। रियल एस्टेट को भी इनडायरेक्टली बेनिफिट मिल सकता है, अफोर्डेबल हाउसिंग के कारण इस पर थोड़ा उस पर ज़्यादा स्पेंडिंग हो सकता है। बहुत सारी पीएसयू कंपनी इसे भी गवर्नमेंट सेल कर सकती है, जिसमें कि बैंक भी हो सकते हैं, छोटे बैंक्स भी हो सकते हैं। ट्रेवल एंड हॉस्पिटलिटी सेक्टर पे भी स्पेंडिंग गवर्नमेंट का ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि ये ऐसे सेक्टर हैं होटल और ट्रेवल जो कि कोरोना काल में सबसे ज़्यादा प्रभावित हुई है, बुरी तरह प्रभावित हुई है। तो हो सकता है कि गवर्नमेंट का इस पर स्पेंडिंग ज़्यादा हो और ये एक ऐसा सेक्टर है जिसमें कि एक बहुत ही बड़ा एम्प्लॉयमेंट है, तो इस एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने के लिए भी इस पर गवर्नमेंट उस पर स्पेंडिंग कर सकती है। तो ये इस सेक्टर को थोड़ा क्लोजली वॉच करना पड़ेगा। और rural income and employment generation will be in focus. Textile sector is another employment generator, so may be support to boost exports. So textile sector है उसको भी बूस्ट कर सकते हैं क्योंकि एक बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट सोर्स है ये। अब देखते हैं कि बजट में क्या क्या निगेटिव सरप्राइज आ सकता है। तो जैसे कि कोविड के बाद टैक्स कलेक्शन सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है, तो हो सकता है कि गवर्नमेंट को और भी ज़्यादा फंडिंग की ज़रूरत होगी, जो बाकी स्पेंडिंग करने के लिए ज़्यादा होगी, तो कुछ टैक्सेस भी बढ़ाए जा सकते हैं। गवर्नमेंट में increase cess on corporate to generate additional fund. Government corporate tax में increase, income tax benefit may be slightly changed, long term capital gain and short term capital gain and STT may also be slightly change. दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा सपोर्ट है। नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए। तो अब देखते हैं कि बजट से पहले कौन कौन से सेक्टर को अवॉइड करना चाहिए। Banks are very sensitive to high deficit. कुछ बजट में निगेटिव हुआ तो सबसे पहले बैंकिंग सेक्टर का प्राइस नीचे जाता है। तो मतलब बैंकिंग सेक्टर हुआ, एनबीएफसी हुआ, इसके शेयर को आपको अवॉइड करना चाहिए, इस सेक्टर को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि कुछ भी निगेटिव होता है तो इसमें सबसे ज़्यादा फॉल आता है। और जैसा कि मैंने बताया कि रियल स्टेट हुआ या होटल हुआ, ट्रेवल सेक्टर हुआ, इनको इस बजट से काफ़ी उम्मीद है, काफ़ी एक्सपेक्टेशन है। अगर सरकार इसके लिए कुछ नहीं करती है, अगर इनका एक्सपेक्टेशन मीट नहीं होता है, तो फिर आप समझ सकते हैं कि इसके शेयर में क्या होंगे। और मेटल स्टॉक्स को भी अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट इंपोर्ट ड्यूटी को कम कर सकती है। जो कुछ मेटल स्क्रैप है इनके इंपोर्ट ड्यूटी पर भी कम कर सकती है, जैसे कॉपर है, आयरन है, एल्युमिनियम है, अगर इसका इंपोर्ट ड्यूटी कम कर सकती है। और इससे क्या होगा कि मेटल स्टॉक का जो मार्जिन है उस पर और उसका मेटल स्क्रैप का जो प्राइस है इस पर इसका इम्पैक्ट आएगा। तो इससे क्या होगा कि इसका भी शेयर पे भी इसका इम्पैक्ट आ सकता है। तो इस सेक्टर को भी आपसे इन्वाइट कीजिए। और सीटीपी का भी इंपोर्ट ड्यूटी कम हो सकता है। अगर सीटीपी का इंपोर्ट ड्यूटी कम होता है तो हिमाद्री केमिकल जैसे शेयर के प्राइस नीचे गिरेंगे। तो ये सब सेक्टर है जिसे कि अवॉइड करना चाहिए।
जैसा कि मैंने बताया कि इस बजट में हो सकता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में थोड़ा स्पेंडिंग ज़्यादा हो, तो इस इसलिए मैंने इंफ्रास्ट्रक्चर से एक शेयर चुना है आपके लिए। पहला शेयर मैंने चूज़ किया है NCC लिमिटेड, जिसका करंट प्राइस अभी फिफ्टी नाइन एट्टी फाइव रुपीज़ का है और इसका बुक वैल्यू है एट्टी वन रुपीज़ का। तो इसका जो करंट प्राइस है बुक वैल्यू से भी नीचे है और इसका मार्केट कैप है थ्री थाउजेंड सिक्स फिफ्टी करोड़ का। और जैसा कि अगर इसमें कुछ बजट में कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर में स्पेंडिंग ज़्यादा होता है तो इसका फ़ायदा इसको मिलेगा। और इसके पास जो ऑर्डर बुक है, इसके पास ऑर्डर बुक बहुत बड़ा है, फोर्टी थाउजेंड करोड़ का ऑर्डर बुक है। और अगर आप लास्ट मंथ में देखें, दिसंबर ट्वेंटी में ही देखें, तो इसे करीब एट थाउजेंड नाइन एट्टी का करोड़ का ऑर्डर मिला है। और इनका जो कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है वो अभी इंक्रीज होकर नाइन्टी परसेंट तक हो गया है। और रिसेंटली Rakesh Jhunjhunwala ने भी अपने स्टेक को इंक्रीज किया, उन्होंने thirteen point one seven percent तक अपना स्टेक को इंक्रीज किया है। इसका जो डेट है वो रिड्यूसिंग है, अभी टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड करोड़ इसका जो लास्ट क्वार्टर में इसका डेट रिड्यूस हुआ है। ये एक टॉप पिक रहेगा बजट से, क्योंकि अगर कुछ नहीं भी होता है, अगर बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर पे कुछ नहीं भी होता है तो भी ये एक फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है और कमिंग क्वार्टर में बहुत अच्छा रिजल्ट दे सकती है। तो इसलिए इस बजट में अगर इंफ्रास्ट्रक्चर पे कुछ स्पेंडिंग गवर्नमेंट अनाउंस करती है तो उसको ज़बरदस्त फ़ायदा होगा, और अगर नहीं भी करती है तो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, तो इसमें आपको फ़ायदा ही होगा। तो इसे आप ले सकते हैं। जो दूसरा स्टॉक मैंने चूज किया वो भी इंफ्रास्ट्रक्चर से ही रिलेटेड है, एक सीमेंट कंपनी है NCL इंडस्ट्रीज। इसका करंट प्राइस इसके बुक वैल्यू के प्राइस के आसपास ही है। इसका बुक वैल्यू 132 रुपीज़, इसका करंट मार्केट प्राइस है 147 रुपीज़, इसका मार्केट कैप है 668 करोड़ रुपीज़। और अगर जो अभी डिमांड बढ़ रहा है, सीमेंट का डिमांड बढ़ रहा है और इंफ्रास्ट्रक्चर पर स्पेंडिंग अगर बढ़ता है तो इससे इसको बेनिफिट मिलेगा। ऐसे भी सीमेंट का डिमांड है, डिमांड और इसका प्राइस अभी इंक्रीज हो रहा है और कंटिन्यूस रहेगा, इस अगले साल भी इसका कंटिन्यू करेगा, इसका डिमांड इंक्रीज ही रहेगा, तो इसका फ़ायदा इसको मिल सकता है। और one of the best manage cement company है। इसका जो वैल्यूएशन अभी बहुत ही लो है, इसका पी सिर्फ सेवन पॉइंट फाइव है, इसका जो डेट है वो रिड्यूसिंग है और ये बहुत ही अच्छा डिविडेंड देती है। इसका जो डिविडेंड का रिकॉर्ड है बहुत ही अच्छा रहा है। इसका अपना पावर जनरेशन प्लांट है और ये एक this is the only producer of cement bonded particle board in India. जो जर्मनी का ब्रांड है बिसन, इसका ये प्रोड्यूसर है और ये इंडिया का लार्जेस्ट डोर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है डोरा डोर। तो ये एक भी ये भी एक अच्छा स्ट्रॉन्ग कंपनी है, इसका भी आप शेयर ले सकते हैं बजट से पहले। बजट से फ़ायदा होगा, अगर नहीं भी होता है तो भी इसमें फ़ायदा है, अगले क्वार्टर इसका रिजल्ट अच्छा ही रहेगा। जो मेरा नेक्स्ट शेयर्स है वो है हीरो मोटर।
एक बजट से ले पहले आप इसे ले सकते हैं। इसका मार्केट प्राइस है three thousand four seventy five, इसका market cap sixty nine thousand crore का है। तो इसका जो बेनिफिट मिलेगा, जो बजट में रूरल इनकम के जो बेनिफिट आएगा, उस रूरल इनकम का बेनिफिट इस पे आ सकता है। और ये हीरो Hero Moto corp एक डेट फ्री कंपनी है, लार्ज कैप का स्टॉक है और बहुत ही डिमांड में है। टू व्हीलर सेल्स इसका बहुत ही अच्छा है, अभी ग्रो हो रहा है। और हीरो मोटर अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल भी लाने वाली है, इलेक्ट्रिक बाइक लाने वाली है। 200-300 सीसी का बाइक सेगमेंट में भी इसका अच्छा डिमांड है। तो इसका जो स्क्रैप पॉलिसी अभी आने वाला है उसका बेनिफिट भी मिलेगा इसे। और ये भी एक बहुत ही अच्छा डिविडेंड पेइंग कंपनी है। ये लगभग अपने प्रॉफिट का 50% डिविडेंड में लोग शेयर होल्डर को बांट देती है। तो इसे आप अभी खरीद सकते हैं और इसको बजट के बाद या इसको लॉन्ग टाइम के लिए भी होल्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट शेयर्स है वो है Rallis India. ये हालांकि थोड़ा सा महंगा है, इसका प्राइस अभी टू सेवेंटी सेवन रुपीज़ है, मार्केट का five thousand three ninety eight crore का है और पी इसका ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव है, थोड़ा महंगा है। तो इसमें जब आप इस शेयर को लेते हैं तो थोड़ा स्टॉप लॉस आपको लगाना होगा और इसका बेनिफिट मिलेगा जो इंक्रीज एग्री रिफॉर्म अभी हो रहा है, एग्री रिफॉर्म में जो भी आएगा, गवर्नमेंट स्पेंडिंग आएगा, उसका बेनिफिट इसको मिलेगा। Tata chemical subsidiaries engage in agri chemicals, almost debt free company है। इसका जो मैनेजमेंट फोकस है वो एग्रेसिव है, increasing market share in domestic market, agri chemical export margin to improve in coming quarters. And जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि इसका पी ट्वेंटी सिक्स है, मार्केट उतना सस्ता नहीं है, तो इसको आप ट्रेड कर सकते हैं, आपको बजट से बेनिफिट मिलेगा, लेकिन इसमें आप एक स्टॉप लॉस जरूर लगा लें। जो मेरा नेक्स्ट शेयर है वो है ICICI Lombard इंश्योरेंस सेक्टर से है। हेल्थ इंश्योरेंस सेक्टर में आप देखेंगे कि इस बार गवर्नमेंट का ज़्यादा फोकस आएगा, बजट का में ज़्यादा फोकस आएगा, तो उसका बेनिफिट मिल सकता है। हो सकता है कि हेल्थ इंश्योरेंस के जो प्रीमियम है उस पर आपको टैक्स रेवेट ज़्यादा मिले, तो उसका बेनिफिट मिलेगा इस कंपनी को। और कोविड के बाद लोग ऐसे भी हेल्थ इंश्योरेंस अब ज़्यादा ले रहे हैं, तो इसका बेनिफिट कंपनी को तो मिल ही रही है। और ये एक लार्ज कैप स्टॉक है, सस्ता तो नहीं है, लेकिन इंश्योरेंस कंपनी ऐसे अभी हमेशा डिमांड में रही है। तो इसे आप ट्रेडिंग पर्पज़ से ले सकते हैं, eight to ten percent in profit के लिए आप इसे ले सकते हैं। तो बजट के समय आपको कहना क्या है कि बजट के समय जैसा कि मैं पहले ही बता चुका कि बहुत ही मार्केट वोलेटाइल होगा, तो ऐसे समय में आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन से थोड़ा अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि बहुत ही मार्केट ऊपर नीचे हो सकता है। तो आप एफ एन ओ में ट्रेड ना करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। और अगर आप कोई ट्रेड लेते भी हैं तो उसमें आप एक स्टॉप लॉस ज़रूर मेंटेन करें, चाहे आपके पास पोर्टफोलियो में एग्जिस्टिंग शेयर हो या न्यू शेयर लेते हैं, उसमें भी बजट के से पहले उसमें स्टॉप लॉस ज़रूर लगा लें।
और इस समय टीवी एंकर के ऊपर ज़्यादा रिलायबल ना हो। जैसा कि आप मेरा पिछला वीडियो भी देख चुके हैं कि टीवी एंकर ने कितना घोटाला किया और ऐसे समय में इन में इन लोग के ऊपर रिलायबल नहीं हो सकते, इन पर बिलीव नहीं कर सकते। तो उस पर आप ज़्यादा रिलायबल मत कीजिए, आप खुद एनालिसिस कीजिए, जो भी स्टॉक्स वो बताते हैं आप देखते हैं। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको Bannari Amman spinning and Amar Jyoti spinning mills का शेयर्स के लिए, तो उसको आप अभी होल्ड कर सकते हैं, बजट के बाद भी होल्ड कर सकते हैं। और ये जो मेरा एनालिसिस है इस पाँच स्टॉक्स के बारे में बजट एनालिसिस है, ये मेरा अपना एनालिसिस है, एजुकेशनल पर्पज़ के लिए मैंने बनाया है। अगर आप कोई भी शेयर खरीदते हैं, बेचते हैं, तो आप अपने पर्सनल एडवाइज़र से, पर्सनल फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस ज़रूर ले लें और आप अपना रिस्क जितना मेंटेन आप रिस्क ले सकते हैं उसको देखते हुए आप अपना इस स्टॉक्स में आप डिसीजन लें। तो अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लोगों को शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, जय हिंद। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा सपोर्ट है। नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए।